हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है इस एक्सेल के टिप्स एंड ट्रिक्स सीरीज में। आज हम इस वीडियो में देखेंगे VLookup के बारे में कि VLookup कैसे लगाया जाता है। V, V is a vertical and lookup is a search. तो चलो हम इसे प्रैक्टिकल करके देखते हैं। ओके, लेट्स बिगिन। हमारे पास एक छोटा सा डाटा है जिसमें आप देख सकते हो तीन कॉलम बना हुआ है, एम्प्लॉय नेम, डेजिग्नेशन, सैलरी। इस वीडियो में हम देखेंगे कि VLookup का यूज कैसे करते हैं। इससे पहले हम जानते हैं कि VLookup करता क्या है। VLookup क्या करता है, जैसे कि हमारे पास बहुत बड़ी डाटा है और उनमें से हम कोई चीज़ सर्च करना चाहते हैं। जैसे कि मान लो मेरे पास बहुत ज़्यादा एम्प्लॉय नेम की लिस्ट है और मैं उनका डेजिग्नेशन और सैलरी सर्च करना चाहता हूँ। अगर मैं वन बाय वन जाके सर्च करूँगा तो it's very difficult to search me, but हम उसे डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं VLookup के थ्रू और हमें जस्ट एक फॉर्मूला लगाना होगा और वो हमारे लिए बहुत हेल्प करेगा। चलो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं VLookup कैसे लगाया जाता है। आप देख सकते हो हमारे पास यहाँ तीन कॉलम है। First column name is employee name, second column name is designation and third column name is salary. Suppose मैं अभी क्या करता हूँ, अब हम स्टार्ट करते हैं इसको, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। इसको हम दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो एग्जिस्टिंग सीट पे, जिस सीट पे डाटा अवेलेबल है हम उस सीट पे कर सकते हैं, और अगर हम दूसरी सीट, नई शीट बनाएंगे, वर्क वर्कशीट बनाएंगे नया, जैसे कि यहाँ मैं नीचे वर्कशीट बनाऊंगा तो वर्कशीट शीट नंबर थ्री क्रिएट हो जाएगा, तो हम उस सीट पे भी कर सकते हैं। तो हम दोनों ही देखेंगे, लेकिन पहले हम एग्जिस्टिंग सीट पे देखेंगे, जिस सीट पे डाटा अवेलेबल है उसी सीट पे हम पहले करके देखेंगे। मान लो मुझे मोहन का डेजिग्नेशन निकालना है कि उसकी डेजिग्नेशन क्या है, तो वह कैसे निकालेंगे। मान लो मुझे किसका निकालना है, मोहन का, तो हम यहाँ मोहन टाइप करेंगे। अब VLookup की हेल्प से हम मोहन के डेजिग्नेशन का पता लगाएंगे। तो VLookup लगा कैसे लगाते हैं, is equal to, फिर यहाँ टाइप करेंगे VLookup। आप यहाँ देख सकते हो कि VLookup आ गया, इस पर डबल क्लिक करोगे तो ये VLookup आ गया। अब आ रहा है lookup value. Lookup value means आपको क्या सर्च करना है, तो हमें मोहन का सर्च करना है, मोहन का सर्च करना है ना, तो मोहन की वैल्यू लगाएंगे। उसके बाद देखो कॉमा लगाना है तो हम कॉमा लगाएंगे। उसके बाद बोल रहा है टेबल अरे, किस टेबल में से आपको डाटा सर्च करना है, तो मुझे इस टेबल में से डाटा सर्च करना है, ठीक है। ये मेरा पूरा टेबल हो गया, मैंने उसको पूरा सिलेक्ट कर दिया, ठीक है। अब एक चीज इसमें पूछ रहा है column index number, column index number बताना है मुझे, कॉलम इंडेक्स नंबर क्या है। देखो जो कॉलम में डाटा रहता है जिस कॉलम में डाटा रहता है वो, जैसे कि हमारा एम्प्लॉय नेम है पहला कॉलम, डेजिग्नेशन नेम है दूसरा कॉलम एंड सैलरी नेम है तीसरा कॉलम। तो हमें क्या निकालना है, डेजिग्नेशन का पता करना है, मीन्स हमें दूसरे कॉलम से डाटा निकालना है। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, टू, और उसके बाद फिर कॉलम लगाएंगे। यहाँ देखोगे आप टू आ रहा है, ट्रू आ रहा है और फॉल्स आ रहा है। ट्रू उस केस में यूज होता है असेंडिंग ऑर्डर में, जब डाटा हमारे पास रहता है तो हम उसे ट्रू लगाते हैं और ट्रू डिनोट होता है वन से, और फॉल्स हम तब लगाते हैं जब हमारे पास डाटा असेंडिंग ऑर्डर में नहीं होता है। ठीक है, तो हम यहाँ फॉल्स यूज करेंगे। फॉल्स के लिए हम क्या यूज करते हैं, जीरो। जीरो लगाने के बाद हम यहाँ पे बंद करेंगे इसको और एंटर करेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हो कि मोहन का डेजिग्नेशन यहाँ आ चुका है। अब आपको VLOOKUP इजीली समझ में आ रहा होगा कि VLOOKUP है क्या। VLOOKUP अगर हमें किसी अगर हमें किसी भी चीज का डाटा, एक लार्ज नंबर ऑफ डाटा में से किसी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल का डाटा निकालना है तो हम VLOOKUP की हेल्प से उसको निकाल सकते हैं। ठीक है, और ऐसे ही हम सैलरी को भी कर सकते हैं। सैलरी को करते हैं, सैलरी के बारे में देखते हैं कि सैलरी को हम कैसे निकाल सकते हैं। सैलरी हम इसकी, मोहन की सैलरी हम कैसे देख सकते हैं, तो इसके लिए हम इक्वल टू लगाएंगे, फिर VLOOKUP लगाएंगे, डबल क्लिक करेंगे, फिर ये बोल रहा है लोकल वैल्यू क्या है, किस में से खोजना है, क्या वैल्यू हमें सर्च करनी है, किस वैल्यू को, किस वैल्यू को ढूंढना है। तो हमारे लिए वैल्यू है मोहन है, मोहन की वैल्यू हमें सर्च करनी है कि मोहन का क्या सैलरी है। तो टेबल अरे देखना है, टेबल अरे ये पूरा टेबल अरे है हमारा, इसमें टेबल हमारे हमने सेलेक्ट कर लिया। अब, अब यहाँ रहा column index number, column index number क्या है, अभी मैंने बताया कि एम्प्लॉय नेम, जिस कॉलम में एक्टिव डाटा रहेगा, अगर आप एक्सेल के, एक्सेल के अकॉर्डिंग जाओगे, अगर एक्सेल में देख के अकॉर्डिंग जाओगे तो आपको दिखेगा जो मेरा पहला कॉलम है वो ए है जो कि ब्लैंक है, लेकिन हम ब्लैंक को कंसीडर नहीं करते हैं, इसलिए जो हमारे VLOOKUP के अकॉर्डिंग जिसमें डाटा है वो हमारा बी है और बी इज हमारा फर्स्ट है, ठीक है, और सी हमारा सेकंड है और डी हमारा थर्ड है कॉलम। ठीक है, तो हम यहाँ पे थ्री डालेंगे क्योंकि हमें सैलरी पता करनी है। तो सैलरी किस कॉलम में है, सी वाले कॉलम में है। ठीक है, उसके बाद हमें पता चलेगा कि हमें हमारा डाटा किस फॉर्मेट में है, असेंडिंग ऑर्डर में है कि डिसेंडिंग ऑर्डर में है, ट्रू फॉल्स। तो हमें यहाँ पे फॉल्स लगाना है, तो फॉल्स के लिए हमें जीरो और इसको बंद कर देंगे। अब यहाँ देखोगे कि जो मोहन का सैलरी है वो चालीस हजार है और डेजिग्नेशन उसकी ईआरपी है, ठीक है, यहाँ आप देख सकते हो, ठीक है। वैसे ही अगर आप अनिल का पता करना चाहते हो तो आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ अनिल यहाँ लिखोगे, एंटर करोगे तो ऑटोमेटिक अनिल का जो डाटा होता है वो आ गया है कि उसका डेजिग्नेशन क्या है, सैलरी क्या है। मीन्स आपको सिर्फ लुकअप नेम चेंज करना है, उसके बाद वो ऑटोमेटिक उसके अकॉर्डिंग आपका डाटा उस टेबल में से, जो डाटा टेबल है उसमें से ढूंढ के वो दे देगा आपको। इसको क्या ऐसे भी कर सकते हो, मान लो आपने मल्टीपल पर्सन का डाटा निकालना है, मान लो आप अनिल का निकाल लिया, आपने राम का निकालना है, तो राम को टाइप करोगे और जो VLookup है उसको कॉपी करके नीचे पेस्ट कर दोगे तो देखोगे कि जो राम का था वो जो भी डेजिग्नेशन राम की है वो आ चुकी है। राम की डेजिग्नेशन क्या है यहाँ देख सकते हो, सोर्सिंग है। वैसे ही उसकी सैलरी पता करना है तो कॉपी करो और नॉर्मल इसको पेस्ट कर दो तो ये फॉर्मूला पेस्ट हो जाएगा। फिर आप देख सकते हो उसकी सैलरी कितनी है, पचास हजार, ठीक है। अब वही चीज हम एक काम करते हैं, दूसरे शीट पे देखते हैं कि वर्कशीट दूसरे पे वो हम कैसे देख सकते हैं। ये तो था, अभी हम देख रहे थे VLookup जो एग्जिस्टिंग डाटा शीट पे, डाटा शीट पे था उस पे हम करके देख रहे थे। अब मान लो हमारे पास दूसरी वर्कशीट है, उस पे हम कर रहे हैं और हम किसी और वर्कशीट से डाटा निकालना चाहते हैं तो कैसे निकलेगा, ठीक है। हमारे पास ये छोटा सा डाटा है, इसी कारण हम इजीली हम एग्जिस्टिंग शीट पे ही VLookup लगा के देख ले रहे हैं, ठीक है। अगर हमारे पास ज्यादा कॉलम है, एक्चुअली VLookup जो है वो कॉलम बेस्ड Solution है, ठीक है। तो अगर हम इसमें ज्यादा हमारा डाटा में ज्यादा कॉलम है तो हम उसको दूसरी शीट पे यूज करते हैं बेसिकली, और ऑलमोस्ट रिकमेंड भी यही होता है, अगर आपके पास डाटा ज्यादा है आप दूसरी वर्कशीट पे उसे यूज करो, ठीक है। एक हम नया वर्कशीट क्रिएट करते हैं जैसे कि शीट थ्री, ठीक है। अब हम वो चीज कॉपी पेस्ट कर देते हैं कि हमें ढूंढना क्या है, एम्प्लॉय नेम, डेजिग्नेशन, सैलरी, ठीक है। अब हमें एम्प्लॉय नेम मान लो मुझे मोहन का निकालना है, ठीक है, मोहन का मैंने मोहन टाइप कर दिया। अब, अब हमें डेजिग्नेशन निकालना है तो हम डेजिग्नेशन के लिए is equal to V lookup आ गया, डबल क्लिक किया। अब ये आ रहा है लुकअप वैल्यू। लुकअप वैल्यू क्या है, मोहन। मोहन को सिलेक्ट करेंगे तो उसका देखोगे कि जो सेल नंबर है बी फोर, बी और फोर आ चुका है। फिर कॉलन लगाएंगे, कॉमा लगाएंगे। तो अब हमें जिस शीट से डाटा लेना है उस शीट पे जाएंगे और उस डाटा को सिलेक्ट कर देंगे। अब ऊपर जो ये सर्च बार होता है वहां आप देखोगे कि शीट टू पे आ गए, बी फोर से डी टेन तक हमने सेलेक्ट कर रखा है। शीट टू बी फोर से बी फोर से डी टेन तक हमने सेलेक्ट कर रखा है। उसके बाद हम ऊपर ही कोमा लगाएंगे, यहाँ आ गया कॉलम इंडेक्स नंबर, मतलब हमें किस कॉलम से डाटा लेना है। तो हमें किस कॉलम से लेना है, दो नंबर से। क्यों? क्योंकि एम्प्लॉय नेम हमारा पहला कॉलम है और डेजिग्नेशन हमारा दूसरा कॉलम है, तो हम टू करेंगे, उसके बाद कॉमा लगाएंगे। फिर यहाँ देखोगे ट्रू फॉल्स हमारा असेंडिंग ऑर्डर में नहीं है, इसलिए हम इसे फॉल्स करेंगे। फॉल्स को डिनोट करते हैं जीरो से और फिर ब्रैकेट लगा के बंद कर देंगे और एंटर करेंगे तो आप देखोगे कि यहाँ मेरा ईआरपी आ गया। ठीक है, ऐसे ही हम दूसरे शीट पे कर सकते हैं। अब हम मूव करते हैं सैलरी का अगर हमें निकालना है मोहन का, तो हम क्या करेंगे, इक्वल टू VLookup, फिर लुकअप वैल्यू क्या है, उसके बाद कोमा लगाया, फिर शीट में गए, डाटा हमने सेलेक्ट किया जो डाटा हमें जहां से डाटा लेना है, फिर यहाँ पे हमने इसे कोमा लगाया, फिर कॉलम इंडेक्स हमें सैलरी का पता करना है तो हमें थ्री प्रेस करेंगे, फिर कोमा, फिर जीरो, फिर बंद कर देंगे इसको, फिर एंटर प्रेस करेंगे तो आपको ये दिख जाएगा कि मोहन की सैलरी क्या है और डेजिग्नेशन क्या है। आप यहाँ चेक करोगे तो मोहन का सैलरी और डेजिग्नेशन आपको यहाँ पता चल गया। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें हमारे वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।